नमस्कार दोस्तों, आज शुरू करते हैं पुरुशोत्तम मास महात्तम की 23 दिन की कथा, अध्याय 23 में इसमें हम सुनेंगे राजा दृर्धनवा उपाख्यान, राजा चित्रवाहू, मनि ग्रीव तदा मुनी उग्रदेव की कथा का वर्ख्यान राजा दृर्धनवा बोले, हे मुनी शेष्ट पुरुशोत्तम मास में दीपदान का क्या फल है, सो कृपा करके मुझसे कहो श्री नारायन बोले, राजा के विनर्म होकर पूछने पर बालमी की मुनी बड़े हर्ष से मुस्कुराते हुए बोले, हे राजा दृर्धनवा पापनाशनी कथा सुनो, जिसके सुनने से पाँच प्रकार के महापातक नश्ट हो जाते हैं सो भाग्य नगर में चित्रबाहु नाम का राजा रहता था, वे है सत्य प्रतिग्य, महाबुधिमान, शूरवीर, शमाशील, सब धर्मों को जानने वाला, शांत स्वरूप, दया से युक्त, पूजनिय, भगवान का भक्त, कथा सुनने में ततपर, सदा अपनी पत्नी में प्रेम रखने वाला, पशू, एवं पुत्रों से युक्त, चतुरांगिणी सेना वाला, कुबेर के समान धनी था, उसकी 64 कलाओं से युक्त, पती वृतास्त्री, महाभाग्यवान, भगवत भग्ती में रहने वाली चंद्रकला रानी थी, उस चंद्रकला रानी के साथ, र राजा चित्रबाहुने मुनिश्रेष्ट अगस्त रिशी को दूर से ही आते हुए देखकर दंडवत प्रणाम किया, और उनकी पूजा करके भग्ती सहित आसन बिछाकर मुनिश्वर के आगे बैठ गया, तथा विनैपूर्वक बोला कि आज मेरा जनम सफल हुआ, आज मेर राज्ये और महल पवित्र हुए, जो आप श्री कृष्ण के सेवक मेरे भवन में पधारे, हे मुनिवर, आज आपके दर्शनों से मैं पापों से छूट गया, अतहे हाती, रत, गोडा, पैदल, सेना, सहित, राज्ये आपकी भेट हैं, हे मुनिश्रेष्ट, आप को दिया, क्योंकि वैश्नव को दिया हुआ थोड़ा सदान भी सुमेर उपरवत के समान हो जाता है, जो पुरुष दिन भर में कौडी भर, शाक, अत्वा उत्तम अन्न वैश्नव भ्राम्मन को नहीं देता, उसका वहेदिन निश्फल है, ऐसा वेद वेताओं का कहना है, ज तो कोई ब्राम्मन आदि विश्नु भक्त हो, वे पूझने योग्य हैं, उनका वानी, मन और क्रम से सतकार करना चाहिए, ऐसा रिशी गरगाचार्य, गौतम और मुनी सुमन्त ने मुझसे कहा है, जब तक सूर्य उधैना हो, तब तक तारों की छटा रहती है, उसी प्रकार जब तक वेश्नव विप्र नहीं आवे, तब तक अन्य ब्रामनों की छटा रहती है, अगस्त मुनी बोले, हे जित्रबाहू, तु सब प्रकार से धन्य है, तेरी यह सब प्रजा भी धन्य है, जो तुम जैसे वेश्नव प्रजा की रक्षा करते हो, जिस राज्य का राज्य हरी भक्त ना हो, उस राज्य में नहीं रहना चाहिए, इसलिए वेश्नव रहित राज्य में रहने से वन में रहना अच्छा है, जैसे नेत्रहीन शरीर, पती के बिना स्त्री और निरक्षर ब्रामन निंदनिय है, वैसे ही वेश्नव रहित देश निंदनिय है, जैसे दांत बिना हाती पंख बिना पक्षी और दश्मी विद्धा द्वादशी की स्तिती होती है वैसे ही वैशनव बिना राज्य है जैसे कुश रहित संध्या तिल के बिना तरपन जीविका के लिए देव सेवा होती है वैसे ही ऐ वैशनव राजा का देश है जैसे शुषीलास्तुरी को कष्ट देने वाला, सनान रहित, वरत करने वाला और सत्य कर्म करने वाले को प्रताडित करने वाला निंदनिय है वैसे ही वैशन विना राज्य है विदवानों ने राजा वही कहा है जो कृष्ण भगवान के चरणों का आश्रित हो उसी का राज्य दिन प्रति दिन बढ़ता है और उसी की प्रजा सुख भोगती है हे राजन आपके दर्शन से मेरी दृष्टी सफल हो गई आपके साथ वारतलाब करने से आज मेरी वानी सफल हो गई आपके साथ बैठकर मेरा मन गदगद हो गया है हे राजन मेरी आग्या है अब इस राज्य का शाशन तुम करो मैं तुमको राज्य में पुनहें प्रतिष्ठित कर रहा हूँ तुम्हारा कल्यान हो श्री नारायन बोले इस प्रकार कहकर चलने की इच्छा वाले अगस्त जी को राजा चित्रबाहु की पती वृता पत्रानी ने परहम भक्ती पूर्वक प्रणाम किया अगस्त जी बोले हे शुभे तू सदा सौभाग्य बती हो और भक्ती पूर्वक पती की सेवा करती रहे श्री कृष्ण भगवान में तेरी द्रड भक्ती हो ऐसा आशिर्वार देते हुए मुनी से विन्य पूर्वक राजा सिर्नवा कर हाथ चोड़ कर फिर बोले हे महरशी अभी मत जाईए आप से निवेदन है कि थुड़ा और रुकिए और मेरी एक जिग्यासा शांत कीजिए मुझे अपार धन अकंटक राज्य और पती बता पतनी किन सुकर्मों से प्राप्त हुई है हे विपेंद्र यह सब मुझे बताईए मैं आपकी शरण में आया हूँ हाथ के दरपन की भाती आप त्रिकाल दर्शी हो श्री नारायन बोले इस प्रकार राजा का प्रेश्न सुनकर मुनी श्रेष्ट अगस्त जी एकागर चित होकर कुछ शरण रुक कर बोले मैंने तेरे पूर्वजनम का सब चरित्र देख लिया वह सब प्राचीन इतिहास मैं तुझ से कहता हूँ तू सुन्दर चमतकार पुर में मनी ग्रीव नाम से शुद्र जाती में पैदा हुआ था तता जीव हिंसक था नास्तेक दुष्चरित्र परिस्त्री को हरने वाला बुरे विचार वाला तता अशिष्ट था तेरी यह सुन्दर स्त्री पूर्वजनम में तेरी भार्या थी यह मन क्रम और वचन से पती की सेवा में रहती थी यह पती वर्ता महाभागेशाली धर्मात्मा तेरे उपर कभी भी दुष्ट भाव नहीं रखती थी तुझ कुकर्मी को तेरी जाती के अन्यभाई बंदुओं ने त्याग दिया और राजा ने क्रोधित होकर तेरा सब वैवव चीन लिया बचा हुआ जाती के लोगों ने छीन लिया संपत्ति के चले जाने पर तुझे बड़ी भारी धन की इच्छा हुई एक दिन तु धनुष उठा कर म्रिग का मास खाने की इच्छा से सर्पों और म्रगों से युक्त एक वन में चला गया हे राजन उस निर्जन वन में महामुनी उग्रदेव दिशा भूल जाने के कारण इधर उधर भड़कने से व्याकुल हो रहे थे तेज दुपहरी की गर्मी के कारण प्यास के मारे व्याकुल होकर विवां गिर गए और अचेत हो गए तब भूले हुए दुखित ब्रहम्मन को देखकर तुझे दया आ गई उसे उठा कर अपनी पीट पर लाज कर तुझे अपनी कुटिया में ले आया उस दुखित ब्रहम्मन की तुम दौनों अस्त्री पुरुष ने बहुत सेवा की जब महायोगी उग्रदेव को दो घड़ी बाद चेत हुआ तो भी आशर्र में पड़ गए और बोले मैं वहाँ था मुझे यहां कौन लेकर आया श्री नारायन बोले मनिग्रीव उस ब्रहम्मन से बोला हे ब्रहम्मन यहां सुन्दर तालाब है इसमें कमलनी के पुष्पों से सुगंदित शीतल जल में सनान कर माध्यान कालीन क्रिया करके अफ़ला हार कर शेष्ट शीतल जलपान करें तत्पश्चात आप सुक पूर्वत विश्राम करें आप जैसे भगवत भक्त सेवा करने योग्य हैं अगस्त रिशी बोले तब उग्रदेव श्रम रहित चैतन में हो मनिग्रीव की बात सुनकर प्यास की बेचैनी के मारे उठ बैठे और उग्रदेव मनिग्रीव की की छाया में शन्मात्र विश्राम करके स्नान किया और नित्यकर्म करके वासुदेव का पूजन किया और फिर उग्रदेव ने देव पित्रों को तरपन करके शीपल जल पिया तत्पशात बढ़ की जड़ के पास बैठ गए मनिग्रीव मुनिशेष्ट को नमशकार कर सतकार करने के लिए विनैपूर्वक बूला हे ब्रामण आप मेरे लिए उद्दार के लिए मेरे आश्रम में आए हैं इस परकार आपके दर्शन से मेरे सब पाप नश्ट हो गए फिर मनिग्रीव ने बड़े प्रेम से अपनी स्त्री से कहा हे सुन्दरी जो जो आश्रम में स्वाधिष्ट पके हुए आम आदी के फल हो उनको शीगर ले आओ देर मत करो और जो भी कुछ कंद मूल फल हो उनको भी साथ में ले आना अपने पती के ऐसे वचन सुन सुन्दरी ने आम के फल और कंद आदी लाकर बड़े हर्श से ब्रहामन के आगे रख दिये मनिग्रीव फिर मुनिश्रेष्ट से बोला हे ब्रहामन फलू का अंगिकार कर आप हम दोनों स्त्री पुरुष को कृतार्थ करें उग्रदेव बोले अरे भाई मैं तुमको नहीं जानता तुम कौन हो अते तुम मुझे अपना परिच्छे दो क्योंकि बुद्धिमान भ्रहामन बिना जाने किसी का कुछ नहीं खाते मनिग्रीव बोला ये द्रिज तारशुल मैं जाती और भाई भंधुओं से त्यागा हुआ मनिग्रीव नाम का शूद्र हूँ उग्रदेव शुद्र के ऐसे वचन सुनकर प्रसन हुए और फलाहार करके फिर जल पिया ततपशात सुख से बैठे ब्रहामन के दोनों चर्णों को अपनी गोद में रखकर मनिग्रीव पैर दबाता हुआ बोला हे मुनीशेष्ट इस निर्जन और भयावने दुष्ट हिंसक व्यागर आदी से युक्त वन में होकर आपको कहां जाना है उग्रदेव जी बोले हे महा उपकारी शूद्र मैं ब्रहामन हूँ प्याग जाना चाहता हूँ इस समय अंजाने में इस महा भयंकरवन में भटक कर आ गया यहां प्यास की बेचैनी और ठकान के कारण मैं मरना सन्न हो गया था मुझको तुने जीवन दान दिया है अतह बताओ मैं तुझे क्या दूँ हे मनीग्रीव तुम दोनों स्त्री पुरुष ने वन का आश्रे क्यों लिया सो मुझसे कहो वह दुख में दूर करूँगा तस्त मुनी बोले इस प्रकार उग्रदेव के मनोहर वचन सुनकर अपने स्त्री के सामने ही मुनीश्वर की प्रात्ना कर दरिद्रता रूपी समुंद्र से तरने के लिए मनीग्रीव अपने कियो हुए कर्मों के फल का वर्णन करने लगा इते श्री पुरुषुत्तम मास बहार्तम 23 अध्याय समाप्त।